दोस्तों ओल्ड is गोल्ड में आपका स्वागत। स्वास्थ्य संबंधी चर्चा के अंदर होमियोपैथिक के अंदर एक विख्यात दवा जिसका नाम है Agaricus muscarius. Agaricus muscarius का प्रयोग हमेशा तीस पोटेंसी दिन में तीन बार एक हफ्ता करना चाहिए। आगे अपने डॉक्टर की राय ले लें, क्योंकि इसकी 200 पोटेंसी का प्रयोग घातक सिद्ध हो सकता है। हाँ, इसके खास लक्षण, जिन वृद्ध व्यक्तियों के शरीर में खून संचारण की गति कम हो गई हो, शराब पीने, अधिक नशीले पदार्थों के सेवन करने से स्वास्थ्य बिगड़ गया हो, उनके बच्चों में भी कुछ ऐसे लक्षण हों तो इस प्रकार के लक्षणों में Agaricus muscarius का प्रयोग करना चाहिए। Agaricus muscarius औषधि ठंडी प्रकृति वाले लोगों के लिए उपयोगी है। जो व्यक्ति ये कहते हैं कि उनके शरीर की खून की शक्ति घट गई है, इसीलिए अब ठंड बर्दाश्त नहीं हो रही है, कई प्रकार के गलत कार्य जिनमें खून की ताकत घटती है तथा नाड़ियों की कार्य शक्ति भी घट जाती है, रोगी के सिर के बाल झड़ने लगते हैं, शरीर का मांस और चमड़ी ढीली पड़ जाती है तथा अनेक प्रकार के स्नायविक लक्षण दिखाई देते हैं। इस प्रकार के लक्षण होने पर इसका प्रयोग बहुत लाभदायक होता है। पहले से ही किए गए दुष्कर्म कार्य के कारण बुढ़ापे की स्थिति हो गई हो तथा आनुवांशिक कमजोरी होने के कारण उत्पन्न रोग को ठीक करने के लिए Agaricus muscarius का प्रयोग होना चाहिए। Agaricus muscarius औषधि इसके अलावा इसके रोगी के मन की स्थिति, रोगी रोता है, रोगी गाता रहता है, कुछ बोलता रहता है, लेकिन कुछ पूछने पर जवाब नहीं देता, अधिक बोलता रहता है, कोई भी कार्य करने कोई भी कार्य नहीं करता है, रोगी डरता है, चिल्लाता है तथा कुछ न कुछ बड़बड़ाता रहता है, रोगी कुछ न कुछ भविष्यवाणी करता रहता है, रोगी को जम्बाई होने लगती है, रोगी को हल्की उत्तेजना होती है या नशीलापन स्वभाव का हो जाता है, या रोगी अधिक चीखता चिल्लाता रहता है तथा स्वयं को घायल करना चाहता है या मानसिक परेशानी हो गई हो तो जिसके कारण अधिक थकावट महसूस करता है। इस प्रकार के लक्षण से पीड़ित रोगी को Agaricus muscarius का प्रयोग कराना चाहिए। रोगी को धूप से तथा चलते समय चक्कर आते हों, रोगी को ऐसा महसूस होता हो कि उसका सिर लगातार गतिशील अवस्था में रहता है, सिर के पीछे की तरफ गिरने लगता है, सिर के पिछले भाग में कोई भारी चीज़ रखी हो ऐसा रोगी को महसूस होता है। रोगी के सिर के दर्द में ऐसा महसूस होता है कि किसी ने उसके सिर में नाखून या कील गाड़ दी हो। जब रोगी लंबे समय तक पढ़ने लिखने का कार्य करता है तो उसके सिर में दर्द होने लगता है। रोगी को ऐसा महसूस होता है कि सिर पर बर्फ रखी है और सुइयां या कांटे से चुभने जैसा दर्द हो रहा हो, रोगी अपने सिर पर गर्म कपड़े रखने की इच्छा करता हो, सिर दर्द के साथ नाक से खून बह रहा हो, गाढ़ा कफ तथा नाक के साथ स्राव हो रहा हो, इस प्रकार के लक्षण अगर किसी में है तो एगेरिकस देना चाहिए। मुंह के लक्षणों में रोगी के होठों पर डंक मारने जैसा दर्द हो रहा हो तथा उसके साथ ही जलन भी होती रहती हो, जीभ का स्वाद मीठा, मुंह के अंदर की ऊपरी भाग अर्थात तालू में छाले हो जाते हैं, जीभ में कील गड़ने जैसा दर्द होना, हर समय अधिक प्यास लगना, जीभ में अधिक कंपन महसूस होना तथा जीभ का रंग सफ़ेद हो जाना, इस प्रकार के लक्षण से पीड़ित रोगी को Agaricus muscarius का प्रयोग कराना चाहिए। रोगी को अपने कान की नसों में सुई चुभने जैसा दर्द होना, गले में सिकुड़न होती है, बलगम के छोटे छोटे ठोस थक्के जमकर निकलना, श्वास नली ग्रास नली में रूखापन, किसी चीज़ को निगलने में कष्ट होना, गले के अंदर खुरचन हो जाना जिसके कारण बोलने में परेशानी होना, इस प्रकार के लक्षणों से पीड़ित रोगी का उपचार करने के लिए Agaricus muscarius औषधि का प्रयोग करना चाहिए। आमाशय के अंदर रोगी को डकार आती है, डकार लेने पर पानी का स्वाद सेब जैसे लगता है, नाड़ी में कई तरह के दोष उत्पन्न हो जाते हैं, रोगी को हिचकी आती है, रोगी को भूख तेज लगती है, आमाशय तथा पेट के अंदर वायु बनने के कारण पेट फूलने लगता है, मल द्वार से वायु निकलने पर अधिक बदबू आती है, भोजन करने के लगभग तीन घंटे के बाद आमाशय में जलन जो पेट धीरे धीरे दबाव में बदलता जाता है, पेट में गुड़गुड़ गड़बड़ी होने के साथ यकृत में दर्द होना, तेज दर्द होना, इस प्रकार के लक्षण यदि किसी रोगी में हो तो उसका उपचार Agaricus muscarius तीस पोटेंसी दिन में तीन बार ग्यारह दिन खिला के अपने डॉक्टर से राय करें। Thanks.